अपने शहर की लेटेस्ट खबरों के लिए न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।
खुश हूँ, आज बहुत खुश हूँ। पूरी फैमिली के लिए 2 साल बाद एक बड़ी खुशी आई है। ये इंक्वायरी रिपोर्ट खुद योगी जी ने ऑर्डर की थी 22 अगस्त 2017 को, और इसने ये माना है, इस रिपोर्ट ने ये माना है कि उस रात 10 अगस्त 2017 की रात लिक्विड ऑक्सीजन खत्म हो गई थी और डॉक्टर कफील की टीम ने 500 सिलेंडर उन 54 घंटों में लेके आए। ये माना है कि डॉक्टर कफील ने अपने पैसे से सिलेंडर्स मंगाए। ये माना है कि डॉक्टर कफील के ऊपर कोई मेडिकल नेग्लिजेंस से कोई सबूत नहीं मिला है। ये माना है कि बहुत से बच्चों की मौत हो गई। 2 साल से infamous doctor Kafeel, murderer doctor Kafeel, कातिल का दाग लेके घूम रहा हूं, शायद कुछ धुल जाएंगे, पर सही में जस्टिस मैं मानता हूं तभी मिलेगा कि when the real culprits of BRD oxygen tragedy would be put behind the bar. Allahabad High Court ने कह दिया कि डॉक्टर कफील का कोई मेडिकल निग्लिजेंस नहीं है। अब योगी जी की खुद की रिपोर्ट ने कह दिया है कि डॉक्टर कफील का कोई आरोप नहीं है। और देखिए सबसे बड़ी बात है, आप इसको पढ़िएगा, ये क्या लिखा है इन्होंने, इंक्वायरी ऑफिसर ने, कि सारे आरोप जो डॉक्टर कफील के ऊपर लगाए गए हैं वो बलहीन और असंगत हैं, यानी कि विदाउट एनी सब्सटेंस, इररिलेवेंट है। और जो डॉक्टर कफील ने रिप्लाई दिया है उसको एक्सेप्ट करते हैं। मैं आप सबका, मतलब लाखों लोगों ने मुझे प्यार दिया है और लाखों लोगों की दुआएं साथ रही हैं। सब छोटे से बड़े से, gorakhpur से लेके कोच्चि तक, बिहार से लेके आसाम तक, सबने बहुत प्यार दिया है और मुझे लगता है कि आपका ये प्यार मिलता रहेगा। शुक्रिया, thank you.
का दिन है कि डॉक्टर कफील अहमद खान जो मेरे हस्बैंड हैं, जिनको क्लीन चिट दे दी है, प्रमुख सचिव हिमांशु कुमार जी ने उनको चारों आरोपों से मुक्त किया है। उनका बहुत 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 धन्यवाद। उनके लिए मैं बहुत बहुत उनके आभारी हूँ, मैं उनके बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। अब मेरा माननीय cm yogi adityanath ji से एक रिक्वेस्ट है कि मेरे हस्बैंड को उनकी नौकरी बाइज्जत देने की कृपा करें और जो बच्चे मर गए हैं उनके पेरेंट्स को कंपनसेशन देने की कृपा करें। धन्यवाद।
डॉक्टर कफील की वालदा,
देखिए, अभी प्रियंका गांधी ने भी डाल दिया।
हम डॉक्टर कफील की वालदा बोल रहे हैं कि मुख्य सचिव हिमांशु कुमार का बहुत बहुत शुक्रिया, तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि भगवान जी उनको लंबी उम्र दे और उन्होंने हमारे बच्चे डॉक्टर कफील की डिपार्टमेंटल इंक्वायरी में क्लीन चिट दे दी है, इसलिए आज बहुत खुशी का दिन है। और cm yogi ji, माननीय योगी जी से भी विनती है कि हमारे बच्चों को दोबारा नौकरी से बहाल करें ताकि वो अपने परिवार को सेवा कर सकें और gorakhpur वासी बच्चों को भी उनको सेवा का मौका दें, वो उनको भी देखें और उनको बच्चे सुखी रहें gorakhpur वाले। यही हमारी भी दिली ख्वाहिश है। और।